दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे कि Graph कैसे बनाए जाते हैं, S H M के Graph किस तरह के आते हैं और उनकी इंपॉर्टेंस क्या होती है और उस पर किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। तो पहले आज देखते हैं कि Displacement टाइम, Velocity टाइम और एक्सेलरेशन टाइम Graph ये कैसे बनते हैं। लेट अगर S H M की एक standard equation y is equal to a sine omega t plus phi है, तो Velocity की इक्वेशन बनेगी a omega cos omega t plus phi, और एक्सेलरेशन की इक्वेशन क्या बनेगी, alpha is equal to minus omega square a sine omega t plus phi. ये हम लोग पिछली कुछ क्लास में पढ़ चुके हैं। अगर मैं इनके Graph के बारे में देखूं तो आप सबको दिख रहा होगा कि ये सब Graph साइनसोइडल Graph है, लेकिन Graph का एग्जैक्ट करेक्टर क्या होगा वो तो इस बात पर डिपेंड करेगा कि इनिशियल फेज कितना है, फाई कितना है। तो लेट इस प्रॉब्लम को अच्छे से समझने के लिए लेट मैं phi is equal to zero put कर देता हूँ। तो अगर मैं phi is equal to zero put करूँ और फिर अगर इन Graph को निकालूं, बनाऊं, तो किस तरह के Graph बनेंगे हम ये समझते हैं। तो आप देख रहे होंगे कि ये अगर y और t का Graph है, अगर मैं phi is equal to zero डाल दूं तो y और t का Graph कुछ इस तरह का बन के आएगा। तो v और t का Graph किस तरह का आएगा, ये cos का Graph आएगा, ये cos का Graph आएगा, और alpha is equal to minus omega square a sine omega t होगा, यानी कि ये माइनस का Graph आएगा, माइनस साइन का। तो ये Graph होगा अल्फा और t के बीच का। तो आप लोगों ने ये देखा दोस्त कि अगर phi is equal to zero है तो y और t का Graph साइन का Graph होगा, v और t का Graph cos का Graph होगा, अल्फा और t का Graph माइनस साइन का Graph होगा। यानी कि ये सारी बातें phi पे डिपेंड करेंगी कि एक्चुअली Graph कहां से स्टार्ट होगा। ओके, अब यहाँ पे क्या क्या बातें इंपॉर्टेंट है आप देखो, यहाँ पे साफ समझ में आ रहा है कि इन तीनों का t का कोफिशिएंट सेम है, तो यानी कि तीनों का टाइम पीरियड सेम है, यानी कि तीनों की फ्रीक्वेंसी सेम है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात क्या क्या हुई, पहली इंपॉर्टेंट बात हो गई कि y, v और अल्फा तीनों का टाइम पीरियड सेम होता है।
दूसरी इंपॉर्टेंट बात दूसरी इंपॉर्टेंट बात देख रहे होगे कि v और y के बीच में फेज डिफरेंस कितना है। V के sine omega t plus phi है तो ये cos omega t plus phi है, यानी कि v y से पाई बाई टू आगे चल रहा है, अल्फा v से पाई बाई टू आगे चल रहा है और अल्फा y से पाई आगे चल रहा है। तो अगर मैं इसका फेज बनाऊं कि कौन कैसे कैसे चल रहा है तो आप ये कह सकते हो कि अगर ये y है तो ये v है और ये अल्फा है, तो ये पाई बाई टू आगे, v y से पाई बाई टू आगे है और अल्फा v से पाई बाई टू आगे है। ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जो कि कई बार एग्जाम्स में पूछी जाती है। तो होपफुली ये बात आपके समझ में अच्छे से आ गई होगी। तो अब बच्चों अपन लोग बात करते हैं Velocity Displacement Graph पे। हम लोगों ने Velocity की इक्वेशन पढ़ी थी कि v is equal to omega under root of a square minus y square. तो ऐसा कर लेते हैं, इसको खोल लेते हैं, तो v square omega square a square minus omega square y square. तो आप इसे रीराइट कर सकते हैं v square omega square y square is equal to omega square a square. अब आप लोग देख रहे होंगे ये हमारी v और ओमेगा के बीच में रिलेशन आ गया। इस इक्वेशन को अगर आप ढंग से देखोगे तो आपको शायद पता लग जाएगा कि ये किसकी इक्वेशन है। किसकी इक्वेशन है भाई, ये किसकी है, दिमाग लगाओ, किसकी है, एलिप्स की। ये एक एलिप्स की इक्वेशन है। तो हमारे बात समझ में आ गया कि v और ओमेगा के बीच में Graph बनाएंगे तो एक एलिप्स बनेगा। तो v और y के बीच में Graph एक एलिप्टिकल Graph बनता है। ये बात समझ में आ गई हम लोग के, ठीक है। अब यहां पर क्वेश्चन आता है क्या ये Graph सर्कुलर भी हो सकता है? सोचो दिमाग से। केस नंबर वन, क्या यह सर्कुलर हो सकता है? यस, अगर ओमेगा is equal to मैं वन लिख दूं तो क्या होगा? Omega is equal to one कर दूं तो v square plus omega square is equal to क्या हो जाएगा, sorry v square plus y square is equal to हो जाएगा ए स्क्वायर। और ये किसकी इक्वेशन है? सर्कल की। तो हमारे बात समझ में आ गई कि अगर omega is equal to one होगा तो v और y के बीच में जो Graph होगा वो एक सर्कल बन जाएगा। तो omega is equal to one का मतलब क्या होगा, टाइम पीरियड कितना होगा, t is equal to two pi divided by omega, यानी कि टू पाई। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि अगर जो पार्टिकल S H M कर रहा है उसका टाइम पीरियड अगर टू पाई हुआ, अगर टू पाई हुआ तो v और y के बीच में Graph कैसा होता है, एक सर्कल होता है। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको ध्यान रखना पड़ना चाहिए। तो दोस्तों हम लोगों ने अभी कुछ Graph पढ़ लिए थे, अब एक Graph और पढ़ते हैं। हम बात करते हैं अल्फा एंड y के बीच में Graph.
हमें अल्फा और वाई की इक्वेशन क्या होती है, alpha is equal to minus omega square y. तो अल्फा वाई के बीच में Graph बनाना है। ये इक्वेशन आपको ध्यान पड़ रही कैसी इक्वेशन है, ये एक स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है। तो यस, अल्फा और वाई के बीच में जो Graph आएगा वो एक स्ट्रेट लाइन Graph आएगा। और तुम आप लोगों को यहाँ पे साफ दिख ही रहा होगा कि यहाँ पे जो इसका स्लोप होगा वो नेगेटिव स्लोप होगा। ठीक, तो हमारी एक बात समझ में आ गई, ये एक स्ट्रेट लाइन Graph होता है जिसका स्लोप कैसा होता है, हमेशा नेगेटिव होता है। थर्ड, इसका स्लोप होता कितना है, इसकी स्लोप की वैल्यू कितनी होती है, माइनस ओमेगा स्क्वायर। यहाँ पे बच्चों ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं, ये पूछा जाता है क्या ये Graph हमेशा स्ट्रेट लाइन होता है? यस, स्ट्रेट लाइन ही होता है। नंबर टू, क्या ये हमेशा नेगेटिव स्लोप होता है? यस, हमेशा नेगेटिव स्लोप होता है। मोर देन वन चॉइस में ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, वैसे तो नीट में भी ऐसा आ सकता है क्वेश्चन, क्या ये बताओ ये पक्की बात है कि ये ओरिजिन से पास करे? बताओ क्या जरूरी ओरिजिन से पास हो? नहीं, कोई जरूरी नहीं है, क्योंकि हम लोगों ने पढ़ रखा था कि d two x upon d t square plus omega square x is equal to zero भी SHM है, और d two x upon d t square plus omega square x is equal to c constant, वो भी एक SHM की इक्वेशन है। तो बच्चों अगर ये वाला इक्वेशन होगी तो हम कहेंगे यस वो ओरिजिन से पास होगा, और अगर ये सामने कांस्टेंट होगा तो कोई जरूरी नहीं है वो ओरिजिन से पास हो, वो ओरिजिन से पास नहीं होगा, लेकिन स्लोप नेगेटिव होगा, ये बात पक्की बात है। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछता है कि अगर मान लो अगर एक बड़ी अच्छी प्रॉब्लम बनती है ऐसे, ये JEE Main वगैरह के लेवल पर है, कि अगर v and y के बीच में Graph जो है वो अगर सर्किल आ रहा है तो अल्फा और y के बीच में जो Graph होगा उसका स्पेसिफिक पॉइंट क्या होगा? तो अगर v और y के बीच में अगर सर्किल आ रहा है तो इसका मतलब है कि ओमेगा की वैल्यू कितनी है बच्चों, वन है, और ओमेगा की वैल्यू वन है तो पूछेगा यहां पर अल्फा और y के बीच में जो स्ट्रेट जो Graph आएगा उसका स्लोप क्या होगा, उसका स्लोप जो होगा tan theta is equal to कितना होगा, माइनस वन होगा। ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप लोगों को याद रख लेना चाहिए। अब बच्चों आप लोग एक Graph और पढ़ते हैं अल्फा और v के बीच में। अल्फा और v के बीच में Graph कैसे बनेगा इसको समझते हैं, अल्फा एंड v। तो हम लोगों ने अल्फा और v के बीच में संबंध निकालने, हमने पढ़ रखा है v is equal to omega under root of a square minus y square. अब बच्चों ऐसा करते हैं अल्फा की पढ़ लेते हैं, अल्फा होता है माइनस ओमेगा स्क्वायर वाई।
अब मुझे y को यहाँ से किसी भी तरह हटाना है तो मैं y की वैल्यू यहाँ सब्स्टिट्यूट करूँगा। तो पहले इस इक्वेशन का स्क्वायर कर लेते हैं, v square is equal to omega square a square minus omega square y square. अब y की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देता हूँ तो v square is equal to हो गया omega square a square minus omega square, और y square करूँगा तो कितना हो जाएगा यहाँ पे बच्चों, y की वैल्यू कितनी होगी यहाँ से, अगर y निकालूंगा तो हो जाएगा alpha divided by minus alpha divided by omega square. तो y square का सब्स्टिट्यूट कर दो जाएगा alpha square divided by omega की पावर फोर। तो क्या आ गया, v square is equal to omega square a square minus alpha square divided by omega square. यानी कि ये वैल्यू क्या आ गई, v square plus alpha square divided by omega square is equal to omega square a square. अब v और अल्फा के बीच में ये संबंध आ गया। अब आप लोग ये देखो, ध्यान से देखो बच्चों, कि v और अल्फा के बीच में जो इक्वेशन है वो किसी एक सर्टेन इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रही है। यस, अभी मैंने बताया था ये इलिप्स की इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रही है, यानी कि v और अल्फा के बीच में जो Graph बनेगा अगेन वो एक स्ट्रेट लाइन होगा, सॉरी एक इलिप्स होगा। तो अल्फा और v के बीच में जो Graph बनता है वो एक इलिप्टिकल Graph होता है। अब यहाँ पे कई सारे पॉइंट पूछ सकते हैं, पूछ सकता है क्या ये एक सर्कल हो सकता है, बताओ बच्चों। यस, अगर ओमेगा की वैल्यू वन डाल दी जाए तो तो ये वाली, अगर मैं omega is equal to one डाल दूं तो क्या आ जाएगा, v square plus alpha square is equal to a square. तो अब हमारे एक बात समझ में आ गई कि अगर ओमेगा की वैल्यू वन होती है तो तो बच्चों v and y का graph and alpha and v का Graph दोनों सर्कल होते हैं। कब? अगर omega is equal to one होता है तो। ठीक है दोस्तों,
तो स्टूडेंट्स अब बात करेंगे अपन लोग एनर्जीज का टाइम के साथ में Graph और एनर्जीज का Displacement के साथ में Graph. तो पहले एनर्जीज का टाइम के साथ में graph, kinetic energy and potential energy with time. आपने देखा था पिछले क्लासेस में कि काइनेटिक एनर्जी की हमने इक्वेशन निकाली थी half m omega square a square cos square omega t plus phi, और पोटेंशियल एनर्जी की इक्वेशन आई थी half m omega square a square sine square omega t plus phi.
तो अगर मैं इनके Graph बनाने की कोशिश करूं तो Graph कैसे बनेंगे देखो जरा। काइनेटिक एनर्जी का टाइम के साथ में और पोटेंशियल एनर्जी का टाइम के साथ में। तो पहले काइनेटिक एनर्जी का टाइम के साथ में, तो काइनेटिक एनर्जी का टाइम के साथ में Graph क्या आएगा, कॉस स्क्वायर का Graph आएगा। लेकिन हमें ध्यान रखना पड़ेगा अगर phi is equal to zero है तो ये कॉस स्क्वायर का Graph है, अदरवाइज कहीं से भी कोई भी Graph हो सकता है। चलो मैंने t is phi is equal to zero मान लिया, तो ये Graph जो होगा वो Graph कैसा बनेगा, कॉस स्क्वायर का Graph बन के आएगा अगर phi is equal to zero है तो ये काइनेटिक एनर्जी का Graph हुआ। अगर मैं इसकी पोटेंशियल एनर्जी का Graph बनाऊं तो तो पोटेंशियल एनर्जी का टाइम के साथ में Graph बनाऊं तो अगर ये कॉस स्क्वायर का Graph है तो ये साइन स्क्वायर का Graph होगा, तो साइन स्क्वायर Graph होगा तो ये ऐसे आएगा, इस तरह कुछ फूल बन जाएंगे, यानी चलो, यानी कि ये वाला तो काइनेटिक एनर्जी का Graph हुआ और ये वाला पोटेंशियल एनर्जी का Graph हो गया। तो एक बार नीट के एग्जाम में जब तो पहले ए I P M T होता था तब एक क्वेश्चन आया था कि ऐसा Graph बना हुआ था, तो पूछा था इसमें काइनेटिक एनर्जी का Graph कौन, एक पार्टिकल S H M कर रहा है तो बताओ इनमें कौन सा काइनेटिक एनर्जी का और कौन सा पोटेंशियल एनर्जी का। तो बच्चों आप लोगों को ये कहना था कि ये काइनेटिक एनर्जी भी हो सकता है, पोटेंशियल एनर्जी भी हो सकता है, ये भी काइनेटिक एनर्जी हो सकता है, पोटेंशियल एनर्जी हो सकता है, depending upon the phi. Phase कितना है, इनिशियल फेज कितना है, इनिशियल फेज पे डिपेंड करेगा कि ये Graph कौन सा काइनेटिक एनर्जी का और कौन सा पोटेंशियल एनर्जी का। ओके, अगर मैं टोटल एनर्जी Graph बनाना चाहूँ तो तो टोटल एनर्जी तो कांस्टेंट होती है, तो ये Graph आएगा टोटल एनर्जी का। तो होपफुली समझ में आ गया होगा आप लोग के ये बात। अब स्टूडेंट्स अपन लोग बात करते हैं एनर्जी का Displacement के साथ में graph, kinetic energy and potential energy with y displacement. हमने इक्वेशन देखो क्या बनाई थी, काइनेटिक एनर्जी की इक्वेशन बनाई थी क्या, half m omega square a square minus y square. और पोटेंशियल एनर्जी की इक्वेशन क्या बनाई थी, half m omega square y square. तो अगर मैं इसके Graph बनाऊं तो Graph कैसे आएंगे, ये Displacement प्लस वाई, ये माइनस वाई। तो अगर मैं काइनेटिक एनर्जी का Graph बनाऊंगा तो कैसे आएगा, a square minus y square, तो पैराबोलिक होगा, उल्टा पैराबोला होगा, ऐसा वाला Graph होगा। पर potential energy directly proportional to y square, graph कैसे होगा, ऊपर की तरफ पैराबोला होगा। तो ये पोटेंशियल एनर्जी का और ये काइनेटिक एनर्जी का। तो यहाँ पे क्वेश्चन एक आता है बच्चों, क्या इनिशियल फेज पर इस Graph का करेक्टर डिपेंड करेगा, क्या ये पोटेंशियल एनर्जी भी हो सकता है और ये काइनेटिक एनर्जी हो सकता है? नहीं, ये नहीं होगा। इसका मतलब ये हुआ ये हमेशा काइनेटिक एनर्जी Graph ऐसे होगा, ये वाला पोटेंशियल एनर्जी Graph ऐसे होगा, जबकि टाइम के साथ में ये इनिशियल फेज पे डिपेंड करता है कि Graph का स्ट्रक्चर कैसे बन के आएगा। ओके, और अगर टोटल एनर्जी Graph बनाए तो ये टोटल एनर्जी, टोटल एनर्जी क्या होती है? कांस्टेंट होती है। अब यहाँ बच्चों क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है, क्या ये जरूरी है कि पोटेंशियल एनर्जी का Graph जो है वो ओरिजिन से ही स्टार्ट हो? बोलो बच्चों, क्या जरूरी है? नहीं, ये जरूरी नहीं है। हो सकता है कि पोटेंशियल एनर्जी का Graph ऐसे स्टार्ट हो रहा हो। तो मैंने इसका पॉइंट बताया था, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो मीन पोजीशन है, मीन पोजीशन पर पोटेंशियल एनर्जी जीरो नहीं है। तो याद है मैंने पहले बताया था कि अगर मीन पोजीशन पर पोटेंशियल एनर्जी जीरो नहीं है तो इसका मतलब क्या है, ये एक्स्ट्रा ऑसिलेटरी पोटेंशियल एनर्जी है। फाइन, ठीक है बच्चों। तो होपफुली आप लोगों को आज जो मैंने Graph के बारे में पढ़ाया था वो चार सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी।